आस्था का महापर्व छठ पूजा कल से आरंभ हो रहा है। दिवाली के छह दिन बाद ये महापर्व छठ पूजा मनाया जाता है और आज हम सेक्टर 42 की लेक पर हैं, जहां पर इंतजाम जो है सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से पूरे कर दिए गए हैं। आप देख सकते हैं कि इस लेक में जहां पे हजारों की तादाद में कल लोग आने वाले हैं, वहां पे पानी जो है वो भरना शुरू हो गया और कल जो पूरे पूजा और विधि विधान से यहाँ पे जो छठ पूजा की जो शुरुआत है वो शुरू की जाएगी। आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो पानी है भरना शुरू हो गया है और यहाँ पे आज तो लोग जो कम आए हैं, लेकिन कल यहाँ पे पूरे जो है सुरक्षा के इंतजाम कर दिए जाएंगे। सेक्टर 42 की लेक पर कल से जो है वो छठ पूजा के लिए लोग जो हैं उनकी भीड़ उमड़ने लग जाएगी। सुबह से लेकर शाम तक यहाँ पे लोगों की जो भीड़ है वो आने लग जाएगी। लोगों की आस्था को प्रशासन ने मद्देनजर रखते हुए यहाँ पे सुरक्षा के पूरे पूरे इंतजाम कर दिए हैं और आप देख सकते हैं कि Chandigarh के इस लेक पे अभी तो फिलहाल ये है कि पानी की जो है वो भरपाई हो रही है, पानी भर रहे भर रहा है इस लेक में, लेकिन इसके बाद जो है शाम तक शाम तक ये लेक जो है वो पूरी भर जाएगी। उसके बाद यहाँ पे लोगों के लिए पूरा सुरक्षा का जो है वो इंतजाम कर दिया जाएगा। लेक के साइड पे भी कुछ बैरिकेड्स लगा दिए जाएंगे क्योंकि आम जनता यहाँ पे ना आ सके और किसी को कोई नुकसान ना पहुंच सके। सेक्टर 42 में छठ पूजा को लेके सारे इंतजाम पुख्ता जो है वो कर दिए गए हैं और पंडित जी हैं जिन्होंने अपना योगदान इसमें दिया है। आइए उनसे बात करते हैं। पंडित जी, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम अजय पांडे, श्री राधा माधव मंदिर सेक्टर चौंतीस Chandigarh. अभी वर्तमान में बिहार परिषद Chandigarh कार्य सांस्कृतिक कार्य अध्यक्ष मेरे को मनोनीत किया गया है। यहाँ पर कार्य में देखने कैसे व्यवस्था करना है, क्या करना है छठ पूजा को लेकर के, जो भी गायकी सिंगिंग प्रोग्राम जो है वो मैं ही करवाता हूँ अपने भाई बंधुओं को, प्रेमियों को बुला करके। बिहार से हमारे आते हैं, आरा से, छपरा से सिंगर आ रहे हैं यहाँ पर। और विशेष करके यहाँ पर जो कि अच्छा सा धार्मिक प्रयोजन हो सके, उसमें प्रसाद की व्यवस्था, पानी वगैरह की व्यवस्था, किसी व्रती को अर्घ देने वाले को कोई असुविधा ना हो, हर तरह की हम सुविधा का व्यवस्था रखते हैं। और उसमें भी खास करके गाय का दूध, देसी गाय का दूध हम इंतजाम करता है, अर्घ में बहुत ज़रूरत होता है, उसके अनिवार्य होता है, तो उसके लिए भी हम व्यवस्था करके रखते हैं यहाँ पर, ताकि किसी को गाय के दूध की ज़रूरत पड़े या फल की ज़रूरत पड़ जाए तो उसका भी व्यवस्था यहाँ पर किया जाता है। तो उनके सहयोग जो भी हमारे संस्था से हो जाए, बिहार परिषद से की तरफ से, तो उसके लिए हमारे भाई बंधु, हमारे मेन जो अध्यक्ष जी हैं उमा शंकर पांडे जी अभी आए थे, चले गए, कार्य सब बता कर गए हैं कहाँ पर कैसे क्या करना है। और हमारे साथ में हमारे सहयोगी हमारे राम प्रकाश पाठक जी हमारे साथ में हैं और लाल बहादुर दुबे जी आए थे, शास्त्री जी वो भी आकर चले गए और अनिल सिंह जी भी थे। तो सब लोग आए थे यहाँ पर थोड़ी देर पहले, अभी यहीं पर थे, लेकिन थोड़ा जरूरी काम से जल्दी चले गए और कार्य हमारे को बताए हैं, तो उसको हम थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे अब आगे अपना तैयारी कर रहे हैं।
पंडित जी, यहाँ पे जो अ, पूरे इंतजाम है उसमें आप बताइए कि पार्किंग को लेकर और जो वेंडर्स यहाँ पे कल जो होने वाला है, जो एक मेला लगेगा छठ पूजा को लेकर, लोगों को और वेंडर्स को कैसे आपने अ, जो है उनकी सेटिंग बिठाई है?
देखिए, वो तो प्रशासन के हाथ में होता है कि हम पार्किंग का कैसे व्यवस्था करें, दूर रखते हैं, किलो डेढ़ किलोमीटर दूर ही पार्किंग कर देते हैं, पैदल ही लोग आते हैं और इसमें पैदल जाना भी चाहिए। जो भी पूजा का सामग्री होता है सिर पर रख करके व्रती लोग आते हैं, उनके पारिवारिक और उनके रिश्तेदार जो भी हैं आते रहते हैं, तो प्रशासन के हाथों में है। और जो वेंडर्स वगैरह हैं विशेष नहीं, थोड़े बहुत होते हैं तो, तो प्रशासन के हाथ में, हम लोग उनके प्रति हम लोगों का कोई वो नहीं है, ना हम इनको रोकते हैं, मना करते हैं, रोकते हैं, और ना ही हम इनको बुलाते हैं ऐसा कुछ कार्य के लिए, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा पवित्रता का चीज़ है। हम नहीं चाहते कि यहाँ पर जैसे कि ये लोग आते हैं, कोई बेचते, कोई खा करके कोई चीज़ रास्ते में गिर दे, वो कर दे, तो ये मतलब कि फिर व्रत में थोड़ा अशुद्धता आ जाती है, इसलिए इन सब चीज़ों पर तो थोड़ा सा हम उतना नहीं रखते हैं। वो तो प्रशासन के हाथ में कैसे चलाएगा, कैसे क्या करेगा, कहाँ व्यवस्था।
लोगों से आपका क्या अनुरोध होगा कि कैसे छठ पूजा को लेके क्या इंतजाम और कैसे वो अपना अ, जो है अपनी विधि को पूरा करें?
देखिए, छठ पूजा का सबसे बड़ा पहले तो महत्व उसका समझना चाहिए कि छठ पूजा क्यों किया जाता है। देखिए, तीन दिन का व्रत होता है ये, ठीक जी, कल से शुरू हो जाएगा ये व्रत और जा कर के तो सोमवार को सुबह बीस तारीख को सुबह जा कर के समापन होता है। जब उगते सूरज आएंगे तो उनको अर्घ दे करके फिर समापन होता है, फिर घर जा कर के व्यंजन बनाते हैं और खाते हैं शुद्ध। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा स्वच्छता शुद्धता होता है। इसमें जितने पवित्र भाव से, मन से और वस्तुओं से, मार्ग से, हमारे यहाँ देखिए आगे पीछे पीछे व्रती आते हैं, आगे आगे झाड़ू लगाते जाते हैं, पानी गंगा जल तरह छिड़काव करते जाते हैं। इसमें पवित्रता का ज़्यादा इसमें महत्व होता है। ये जो कि हमारे अब तो हमारे सरकार भी कहता है कि स्वच्छता होनी चाहिए, पवित्रता होनी चाहिए, तो स्वच्छता का, पवित्रता का हम ज़्यादा ध्यान रखते हैं और इसमें रखना भी चाहिए। इसमें एक और बात है कि हम जो सामने जो युवा, लेकिन हमारा छठ पर्व ये भी बतलाता है कि बूढ़े के बुजुर्गों का भी सेवा करना चाहिए। जैसे सूरज ढलते सूरज होता है, ढलते सूरज का अर्घ देते हैं, मतलब ढलते हुए उम्र में भी उनकी भी सेवा करनी चाहिए।
तो ये थे पंडित जी और सेक्टर 42 में छठ पूजा को लेकर इन्होंने सब कुछ इंतजाम जो है हमसे बयान किए हैं। और अब हम देखते हैं कि कल जो दिन की शुरुआत होनी है छठ पूजा में, वहाँ पे लोगों के लिए क्या अच्छा अच्छा इंतजाम करा है और कैसे कैसे इनके जो इंतजाम है शाम तक कैसे मुकम्मल होने वाले हैं। Chandigarh प्रशासन की तरफ से छठ पूजा को लेकर जो गाइडलाइन है, प्रशासन की तरफ से यही अपील है लोगों को कि उसका पूरा पालन करें। Chandigarh से Arthparkash टीम की तरफ से कैमरामैन मनीष के साथ शीना।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arthparkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।